अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं farooq multi technical YouTube channel और मैं हूं इंजीनियर farooq अहमद। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम angle grinder के आर्मेचर की rewinding करेंगे, nine inch angle grinder armature, और इसका technical डाटा नोट कर लें। इसके सिक्सटीन स्लॉट्स होंगे, सोलह स्लॉट्स, कम्यूटेटर आर्मेचर स्लॉट्स सोलह, सिक्सटीन स्लॉट्स, और इसके जो कम्यूटेटर पीसेस होंगे वो थर्टी टू डबल पीस होंगे। ये जो इस पे कम्यूटेटर होगा जो कि इसके ऊपर हम बाद में फिक्स करेंगे, तो इसके थर्टी टू पीस होंगे। डबल लूप winding होगी, इसकी जो winding होगी वो डबल लूप होगी, और इसकी कॉयल पिच जो है वो एक आठ की होगी, one eight, one eight coil pitch. और इसकी जो हम वायर इस्तेमाल करेंगे वो twenty three S W G wire, और इसके पर कॉयल टर्न्स होंगे twelve, twelve turns of twenty three S W G wire पर कॉयल। डबल लूप winding होगी और ये रिवर्स winding होगी। इसकी आप winding जो है वो रिवर्स करेंगे। और winding अब हम शुरू करते हैं। तो शुरू करने के लिए सबसे पहले वायर को हम शाफ्ट के साथ लपेट लेंगे। वायर का जो स्टार्ट लीड है उसको हम शाफ्ट के साथ बल देंगे। तो अब हम इसका कॉयल पिच नोट कर लें, इसका कॉयल पिच तैयार करते हैं। एक, ये, ये इसके एक और आठ की पिच होगी, और नोट कर लें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, one eight, one eight coil pitch. अब हम पहला कॉयल शुरू करते हैं। ये winding ए होगी, ए साइड की winding की पहली कॉयल शुरू कर रहे हैं। तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व। अब ट्वेल्व टर्न कंप्लीट करने के बाद अब हम इसका सेकंड लूप जो है वो तैयार करते हैं। तो ये सेकंड लूप जो होगा, loop number two, loop number two will be short than loop number one. Number two हमने तैयार कर लिया है, ये हमने तैयार कर लिया और इसको हम छोटा रखेंगे, लंबाई में कम रखेंगे, जो कि इसकी आइडेंटिफिकेशन है कि जो लॉन्ग लीड होगी वो लूप नंबर एक और जो शॉर्ट लीड होगी वो लूप नंबर दो होगी। ये हमने इसकी पहचान रखनी है। जब इस winding को कंप्लीट करेंगे तो नोट करते जाएं, जो लॉन्ग लीड होगी वो लूप नंबर एक और शॉर्ट लीड लूप नंबर दो। तो ये लूप नंबर दो मुकम्मल करने के बाद, तैयार करने के बाद अब हम सेकंड कॉइल शुरू करते हैं। इसके ऊपर एक, दो, तीन, चार, दस, ग्यारह, बारह। अब बारह टर्न मुकम्मल करने के बाद हमारा winding ए का डबल कॉयल वाइंड हो चुका है। एक स्लाट में क्योंकि डबल कॉयल वाइंड होगा तो हम जो लूप नंबर एक और दो है वो उसको पेपर की आउटसाइड पे फोल्ड करेंगे और जो लास्ट लीड होगी इसको पेपर की इन साइड फोल्ड करेंगे। तो यूँ यहाँ रखते हुए हम वायर को काट देंगे और winding ए का हमने डबल कॉयल ऊपर नीचे वाइंड कर लिया और अब हम winding बी स्टार्ट करते हैं। तो winding बी को भी हम winding ए की तरह स्टार्ट करेंगे, सेम लाइक winding ए। तो अब हम winding बी का पहला पेपर जो रिवर्स साइड पे स्लॉट नंबर एक है उसमें डालते हैं और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और दूसरा सेकंड पेपर जो है वो हम स्लॉट नंबर आठ में इन करते हैं। तो यूँ ये हमारा एक आठ का कॉयल पिच तैयार हुआ और यहाँ हम पहला कॉयल winding बी का पहला कॉयल शुरू करते हैं। तो सेम लाइक हम वायर को स्टार्ट करने के लिए शाफ्ट के साथ बल देंगे और कॉयल शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो ये बारह टर्न कंप्लीट करने के बाद अब हम इसका सेकंड लूप तैयार करते हैं। Winding बी का first second loop, first coil का सेकंड लूप तैयार करते हैं। तो यूँ सेकंड लूप तैयार करने के बाद दोबारा हम इसके ऊपर सेकंड लूप, सेकंड कॉयल शुरू करेंगे। तो ये देख सकते हैं कि लूप नंबर एक और लूप नंबर दो ये लॉन्ग और शॉर्ट लीड पर पहले की तरह तैयार करते जाएंगे। तो यूँ सेकंड कॉयल शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, इलेवन, ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व टर्न कंप्लीट करने के बाद अब हम winding बी का एक स्लाट, पहले जो दो स्लाट हैं उनमें सेक डबल कॉयल ऊपर नीचे डबल कॉयल वाइंड कर चुके हैं। अब हम वायर को जो हमारे दो लूप हैं, लूप नंबर एक और दो, इनको पेपर की आउटसाइड पर फोल्ड करेंगे और जो लास्ट लीड होगी इसको हम ऊपर से नीचे लाते हुए <clears throat> अब रिवर्स, यहाँ रिवर्स साइड पर यहाँ से एक स्लाट पीछे वायर को नीचे से ऊपर लाएंगे। तो हम एक पेपर डाल लेते हैं ताकि इसकी रिवर्स, ये रिवर्स साइड होगी, रिवर्स चाल होगी, रिवर्स winding में हम बैक साइड पे पेपर डालेंगे और यूँ इस वायर को, लास्ट लीड को हम रिवर्स साइड वाले सेकंड स्लॉट में नीचे से ऊपर को लाएंगे और यहाँ हम लूप नंबर एक तैयार करेंगे। तो ये हम इस स्लॉट का लूप नंबर एक, अब हम सबसे पहले लूप नंबर एक तैयार करके आ, फर्स्ट कॉइल, इस स्लॉट का फर्स्ट कॉइल जो है वो शुरू करेंगे। जी फ्रेंड्स, तो फर्स्ट लूप तैयार हो गया। अब हम इस स्लॉट का फर्स्ट कॉइल जो है वो शुरू करते हैं। तो हम इधर से भी एक स्लॉट बैक को जाएंगे ताकि रिवर्स winding बन सके। तो यहाँ हमारा एक आठ की पेच बन जाएगी और कॉइल शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह टर्न मुकम्मल करने के बाद अब हम वायर को स्लाट में ऊपर से नीचे को गुजार देंगे और जो लूप हैं उनको पेपर की आउट साइड पर रखेंगे और ये वायर लास्ट लीड जो है वो पेपर की इन साइड फोल्ड कर देंगे। तो यूँ हमारा बी साइड का सेकंड स्लॉट भी कंप्लीट हुआ। अब हम वापस जाएंगे और winding ए का कॉइल शुरू करेंगे। तो winding ए का कॉइल शुरू करने के लिए सबसे पहले हम उसका जो लास्ट लीड होगी, जो कि हमने पेपर की इन साइड रखी थी, इसको बाहर निकालेंगे और इससे रिवर्स साइड वाले स्लॉट में यहाँ से नीचे से ऊपर को लाएंगे और साथ ही इसका पेपर डाल लेते हैं ताकि हमारा जो कॉइल है वो हम शुरू कर सकें। तो अब हम यहाँ पेपर इन करते हैं रिवर्स साइड पर नेक्स्ट स्लॉट में कॉइल शुरू करने के लिए यहाँ पेपर इन करते हैं। तो ये हमारा ए साइड का सेकंड कॉइल जो है, सेकंड स्लॉट जो है उसका शुरू करते हैं कॉइल। अब हमारी winding ए जो है उसका नेक्स्ट स्लॉट जो है उसका रिवर्स, रिवर्स साइड पर नेक्स्ट स्लॉट में पेपर डाल दिया गया है। अब हम यहाँ ये वायर को, लास्ट लीड को नीचे से ऊपर लाएंगे और इसके साथ वायर को जी, तो ये हमने रील वाली जो वायर है स्पायरल वाली उसको बल दिया। बल देने के बाद इस स्लॉट का लूप नंबर एक तैयार कर लिया गया है। हर स्लॉट में अभी हम सबसे पहले लूप नंबर एक तैयार करेंगे और उसकी कॉइल तैयार करेंगे। ये loop number one, next slot का लूप नंबर वन तैयार हो गया। अब यहाँ हम कॉइल शुरू करते हैं।
एक आठ की पिच के हिसाब से एक स्लाट हम रिवर्स साइड से भी, बैक साइड से पीछे जाएंगे और फॉरवर्ड साइड से भी पीछे आएंगे। तो यूँ नेक्स्ट कॉइल शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ग्यारह, बारह। अब बारह टर्न कंप्लीट करने के बाद हम सेकंड लूप तैयार करेंगे। इस स्लाट का सेकंड लूप तैयार हो रहा है। जी फ्रेंड्स, तो इस स्लाट का सेकंड लूप जो है वो हमने तैयार कर लिया है। अब हम सेकंड कॉइल शुरू करते हैं, नेक्स्ट कॉइल शुरू करते हैं। इस स्लाट का नेक्स्ट कॉइल जो है वो हम शुरू कर रहे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह टर्न मुकम्मल करने के बाद अब हम इस वायर को चूँकि लूप जो है वो हम फोल्ड कर देंगे और ये वायर जो है ये नेक्स्ट स्लाट में नीचे से ऊपर को लाएंगे। तो इसके वायर हम को लूप हमने फोल्ड कर दिए और वायर को पेपर की इन साइड्स ऊपर से नीचे लाते हुए यूं यूं इस वायर को नेक्स्ट स्लाट में पेपर डालेंगे और नीचे से ऊपर को लाएंगे और इस स्लाट में हम इसका लूप नंबर एक तैयार करेंगे। तो ये हमने वायर पेपर की इन साइड रखते हुए नेक्स्ट स्लाट में नीचे से ऊपर को लाई और अब यहाँ हम इसका इस स्लाट का लूप नंबर एक तैयार करते हैं। तो ये हमने लूप नंबर एक जो है वो तैयार कर लिया इस स्लाट का और एक स्लाट हम रिवर्स साइड से बैक साइड से भी रिवर्स जाएंगे ताकि एक आठ की पिच के हिसाब से कॉइल डाल सकें। यहाँ अब हम इस स्लाट में कॉइल नंबर एक तैयार करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ग्यारह, बारह और ये बारह टर्न देने के बाद अब हम इसका सेकंड लूप जो है वो तैयार करते हैं। सेकंड लूप तैयार करने के बाद अब हम इसका सेकंड कॉइल जो है इसी स्लाट का सेकंड कॉइल शुरू करेंगे। जी फ्रेंड्स, तो हमने सेकंड कॉइल मुकम्मल किया और अब हम नेक्स्ट स्लाट में वायर को नीचे से ऊपर को लाएंगे और इसका नेक्स्ट स्लाट का लूप नंबर एक तैयार करते हैं। तो ये लूप नंबर एक तैयार करके हम नेक्स्ट स्लाट जो है इसमें कॉइल शुरू करेंगे। तो यूँ अब हमने इसका लूप नंबर एक जो है वो तैयार कर लिया है।
तो यहाँ हम एक आठ की पिच में नेक्स्ट स्लॉट का कॉयल नंबर एक शुरू करते हैं। तो यहाँ चूँकि हमने एक स्लॉट बैक साइड से भी रिवर्स जाना है तो इस तरह हमारा आ, ये नेक्स्ट कॉयल शुरू हुआ। एक दो तीन चार पाँच दस ग्यारह और ये बारह। बारह टर्न मुकम्मल करने के बाद अब हम इस स्लाट का लूप नंबर दो तैयार करेंगे। तो ये हमने यहाँ बारह टर्न कंप्लीट कर लिए और लूप नंबर दो तैयार करते हैं। तो ये सेकंड लूप जो है ये हमने तैयार कर लिया है। अब नेक्स्ट स्लॉट, इसी स्लॉट में नेक्स्ट कॉइल जो है इसका दूसरा कॉइल शुरू करते हैं। एक दो तीन चार पाँच दस ग्यारह और ये बारह। बारह टर्न देने के बाद इस स्लॉट का दोनों कॉइल मुकम्मल हुए और अब हम इस वायर को नेक्स्ट स्लॉट में नीचे से ऊपर को निकालते हैं। तो यूँ हम वायर को पेपर में से गुजारते हुए रिवर्स साइड पर नीचे से ऊपर को लाएंगे और यहाँ लूप नंबर एक तैयार करेंगे। नेक्स्ट स्लॉट का लूप नंबर एक तैयार करते हैं। तो यूँ हमने वायर को डबल किया और इसमें से लूप नंबर एक तैयार करने के बाद वायर को दोबारा पेपर में इन रखते हुए इस नेक्स्ट स्लॉट का कॉयल नंबर एक शुरू करेंगे। तो यूँ ये हमारी एक आठ की पिच बन जाएगी। यहाँ हमने बैक साइड से भी एक स्लॉट रिवर्स जाना है। तो अब हम यहाँ इसका वन एट का कॉयल तैयार करेंगे। एक दो तीन चार दस ग्यारह बारह। अब हमने एक कॉयल मुकम्मल कर लिया और इस स्लॉट में हमने एक कॉयल मुकम्मल किया और इसका सेकंड लूप जो है वो तैयार कर रहे हैं। तो अब हमने सेकंड लूप तैयार किया और इसमें नेक्स्ट दूसरा कॉयल जो है वो इसी स्लॉट का दूसरा कॉयल शुरू करते हैं। एक दो तीन तो ये बारह टर्न मुकम्मल करने के बाद अब हम वायर को नेक्स्ट स्लाट में नीचे से ऊपर को लाएंगे और नेक्स्ट स्लाट में कॉयल शुरू करते हैं। तो इसी तरतीब के साथ हम ये winding मुकम्मल करते हैं और इसी सीक्वेंस के साथ रिवर्स winding रखते हुए इसको तैयार करेंगे। जी फ्रेंड्स, तो अब हम winding ए का सेकंड लास्ट कॉयल तैयार कर रहे हैं। Second last coil of winding A. तो यहाँ हमने इसका लूप नंबर एक तैयार कर लिया और इसकी winding शुरू करते हैं। तो यूँ सेकंड लास्ट कॉयल शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, दस, ग्यारह और बारह। ये बारह टर्न कंप्लीट किए और इसका सेकंड लूप जो है वो तैयार करते हैं। अब हम सेकंड लूप तैयार कर चुके और यूँ अब हम इस winding ए का लास्ट कॉयल जो है वो वाइंड करते हैं। Last coil, winding A last coil, एक, दो, तीन, चार, पाँच। कॉयल मुकम्मल हो चुका और अब हम इसका last lead of winding A, last lead of winding A, इसको हम स्लाट से गुजारते हुए नीचे से ऊपर को लाएंगे और ये last lead of winding A, start lead of winding B, यहाँ से हमने winding स्टार्ट की थी। तो ये हमारे पास winding बी का स्टार्ट सिरा है और इसके साथ winding ए का लास्ट सिरा, last lead of winding A and last lead start lead of winding B. तो ये दोनों सिरे मिलकर, दोनों लीड्स मिलकर स्लाट winding बी जो है उसका पहला लूप जो है वो तैयार करेंगे। तो इस तरह अब हम winding बी जो है उसका लास्ट कॉयल जो है वो तैयार करते हैं। तो इसकी जो लीड वायर थी उसके साथ हम वायर अटैच करते हैं। अटैच करने के बाद आ, इसको इसके स्लाट में इन करते हुए लूप नंबर एक तैयार कर रहे हैं। तो ये हमारी winding बी की सेकंड लास्ट कॉयल जो है वो शुरू हो रही है। Winding B second last coil, first loop तैयार हुआ और अब यहाँ हम इसकी एक आठ की पिच के हिसाब से नेक्स्ट स्लॉट में कॉयल इन करते हैं। तो यूँ पहला coil, second last coil of winding B, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दस, ग्यारह और ये बारह। बारह टर्न कंप्लीट किए और सेकंड लास्ट कॉयल मुकम्मल हुआ winding बी का। और अब हम इसकी सेकंड लूप जो है वो तैयार करते हैं, लूप नंबर टू। और अब last coil of winding B ये शुरू करते हैं। तो यूँ यहाँ हम एक, दो, दस, ग्यारह और ये बारह, ट्वेल्व टर्न कंप्लीट हुए और ये last coil of winding B, winding B का लास्ट कॉयल मुकम्मल हुआ और winding बी भी मुकम्मल हुआ। और अब हम winding बी का last lead, last lead of winding B को पेपर में ऊपर से नीचे गुजारते हुए अब हम इसको रिवर्स नेक्स्ट स्लॉट में इन करेंगे और इस यहाँ हम winding बी का लास्ट लीड और winding ए का स्टार्ट लीड ये दोनों मिल जाएंगे। ये winding ए का स्टार्ट और ये winding बी का लास्ट, ये दोनों मिल, ये दोनों लीड्स मिलकर winding ए जो है उसका फर्स्ट लूप तैयार होगा। फर्स्ट लूप जहाँ से हमने winding ए शुरू की थी उसका पहला लूप तैयार होगा। जी फ्रेंड्स, तो अभी हमारी winding जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम तमाम लीड्स को, तमाम लूप्स को ऊपर की तरफ लाएंगे और पेपर को फ्री करेंगे। ये तमाम लूप्स को ऊपर की तरफ कर लेते हैं। जी फ्रेंड्स, तो लूप्स को हमने ऊपर की तरफ शिफ्ट कर लिया है। अब हम इस आर्मेचर की पेपर कटिंग करेंगे और तमाम लूप्स को शाफ्ट के साथ हल्का सा बल देंगे और अब हम पेपर कटिंग करके इसकी फोल्डिंग बनाते हैं या कैंची, कैंची की मदद से हम एक सेंटीमीटर पेपर छोड़कर काट देंगे यूं, और बाद में स्केल की मदद से इस पेपर को ऊपर नीचे दोनों साइड से फोल्डिंग देंगे। तो पहले हम राइट साइड से फोल्ड करते हैं। तो स्केल की मदद से अब हम इस पेपर को अच्छी तरह से फोल्ड कर लेते हैं। तो यूँ आप देख सकते हैं कि स्लॉट के इन साइड जो पेपर है वो अच्छी तरह से फोल्डिंग हो चुका है। इस तरह हम तमाम पेपर्स को कटिंग करके, अ, इनको स्केल की मदद से फोल्ड करेंगे। जी फ्रेंड्स, तो हमने आर्मेचर की winding कंप्लीट कर ली, पेपर फोल्डिंग हो चुकी। अब हम इसके पार्ट वन को कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट टू में हम इसके कम्यूटेटर फिक्स करेंगे। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करते हुए इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।